Hello friends, welcome to my channel Naina Kuhu ideas. आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि इस तरह के जो कार्डबोर्ड के बॉक्स हैं, जैसे मोबाइल फ़ोन में आते हैं, उनसे हम किस प्रकार से ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं, जो कि हमारी ड्रेसिंग टेबल को या फिर हमारे छोटे मोटे इयर रिंग्स को या फिर ज्वेलरी को ऑर्गेनाइज़ करने के काम में आएगा। तो सबसे पहले उस बॉक्स को ले लेना है और छोटे-छोटे इस तरह की दवाइयों के डिब्बे या फिर जो भी हो, उन्हें इस कार्डबोर्ड के बॉक्स के नाप का काट लेना है। इस तरह के डिब्बे टूथपेस्ट में आते हैं, मसालों के डिब्बे में आते हैं, तो उन्हें इसके नाप का काट लेना है और इस मोबाइल फ़ोन की या आपके पास दूसरा जो कोई कार्डबोर्ड है उसमें इस तरह से चिपका देना है। इस तरह से मैं सभी डिब्बों को मार्क करते हुए इनको काट लेना है इस डिब्बे के नाप का और इसमें चिपकाते चलना है। और हमें इन छोटे डिब्बों को एडजस्ट करके देख लेना है कि कौन सा डिब्बा कहाँ पे फिट आ रहा है। तो बस इस तरह से सारे डिब्बों को चिपका देना है इसमें। तो इस तरह से एक ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से मैं सभी बॉक्सेस को इसमें चिपका दे रही हूँ। तो ये मैंने सभी डिब्बे चिपका दिए हैं और ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी है। आप चाहें तो इसे इसी तरह से यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो डेकोरेट करने के लिए मैं ले रही हूँ ये गोल्डन कलर का वॉलपेपर। आपके पास कोई गिफ्ट रैप पेपर हो वो भी आप कर सकते हैं, वॉलपेपर हो तो वो कर सकते हैं। इसके अलावा कोई कलर पेपर हो वो भी आप इसमें चिपका सकते हैं, या फिर कोई आपके पास आ, कलर हो वो कलर इसमें पेंट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये गोल्डन कलर का वॉलपेपर लिया है और इसे मैं इस मोबाइल फ़ोन के बॉक्स की जो लिड है उस पर चिपका दे रही हूँ। तो बस इस तरह से इसे इस पर चिपका देना है। एक्स्ट्रा जो पार्ट है साइड वाला उसको इस तरह से अंदर दबा देना है, जिससे इसमें अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी। और बस इस तरह से इसे पैक कर देना है। तो ये काफ़ी अच्छे से फिनिशिंग लेते हुए ये इसमें रैप हो जाएगा। तो बस ये ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी है। आप चाहें तो इसे ड्रेसिंग टेबल में किसी भी सामान को रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं, ईयर रिंग्स या फिर ड्रेसिंग का छोटा मोटा सामान या फिर अपनी ज्वेलरी। तो काफ़ी अच्छा ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी है। आई होप फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.